दोस्तों, आज के हमारे इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा नुस्खा बताएंगे जो कि बहुत ही शानदार और आजमाया हुआ नुस्खा है, जो dog ki Bhukh badhane के लिए बहुत ही अच्छा नुस्खा है। कई पेट ऑनर्स शिकायत करते हैं कि उनका पेट खाना नहीं खा रहा है या बहुत ही कम खाना खा रहा है और खाने में आनाकानी कर रहा है और धीरे-धीरे कमज़ोर होता जा रहा है। तो आज की वीडियो उन्हीं के लिए है। तो इसके लिए कौन सा घरेलू तरीका इस्तेमाल कर सकते हैं? तो जो पेट ऑनर्स होते हैं वो समय-समय पर अपने dog की डीवर्मिंग करवाते हैं, उन्हें मल्टीविटामिन्स देते हैं, लीवर टॉनिक देते हैं और यह सब कुछ करने के बावजूद उनके dog ki Bhukh जो है वह बढ़ती नहीं है। कई बार ऐसी कंडीशन होती है कि डॉग्स खाना पीना बहुत ही कम कर देते हैं और जब खाना पीना कम कर देगा तो जाहिर सी बात है कमज़ोर होता जाएगा, उसके बाल भी झड़ते जाएंगे, उसकी स्किन टोन बहुत पतली हो जाएगी, उसकी आंखें, उसकी सारी की सारी बॉडी कमज़ोर हो जाएगी। तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए वो आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो दोस्तों, आप सब लोग अजवाइन से तो परिचित हैं ही, तो हमें अजवाइन लेनी है और उसके साथ सौंफ लेनी है और इन दोनों को पीस कर इनका पाउडर फॉर्म बना लेना है। तो यह जो मिश्रण हमने तैयार किया है यह हमें अपने डॉग्स को उनके वज़न के अनुसार देना है। जैसे अगर हमारे dog का वज़न 10 किलो है तो हम उसे 10 ग्राम यह मिक्सचर दे सकते हैं। और अगर हमारे dog का वज़न 30 किलो है तो हम यह मिक्सचर थोड़ा सा कम दे सकते हैं dog को। 30 किलो के हिसाब से 30 ग्राम मिक्सचर देना चाहिए, लेकिन हम लोग 25 ग्राम तक दे सकते हैं क्योंकि यह ज़्यादा मात्रा में नुकसान भी कर सकता है। तो दोस्तों, अपने dog के वज़न के हिसाब से हमें यह मिश्रण लेना है और उसके बाद इस मिश्रण को हमें पानी में गर्म करना है। हमें लगभग 200 एम एल पानी लेना है और इस पानी को तब तक गर्म करना है जब तक उसमें 1/4 पानी बच जाए, यानी कि जब तक 50 एम एल पानी बच जाए उसमें, तब तक हमें उसे गर्म करना है और उसके बाद हमें यह पानी ठंडा होने के लिए रख देना है। और जब पानी ठंडा हो जाए तब हमें यह पानी अपने dog को पिलाना है। अगर आपका dog यह पानी पी लेता है तो उसे पिला दें। अगर कभी पर कभी-कभी क्या होता है कि डॉग्स यह पानी नहीं पीते हैं, तब हमें क्या करना है कि इसे हमें छान लेना है। तो इसमें क्या होगा कि छानने से सौंफ और अजवाइन के जो तुस पार्टिकल होते हैं वो अलग हो जाएंगे और हमारे पास पानी बच जाएगा। तो यह पानी हम लोग ड्रॉप की सहायता से अपने डॉग्स को पिला सकते हैं। पूरी कोशिश करनी चाहिए कि यह सारा का सारा पानी हमारा dog पी ले और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है, तो हमें यह पूरा पानी अपने डॉग्स को पिलाना है। इससे आपके dog ki Bhukh बढ़ेगी, उसका खाया पिया पच जाएगा और वह खाने पीने में आनाकानी नहीं करेगा। तो दोस्तों, हमारी यह आज की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करना। दोस्तों, जो भी आपके दोस्त और भाई बहन के पास डॉग्स हैं, यह वीडियो उनके साथ ज़रूर शेयर करें।